ये प्यारी चिडिया हमारे आसपास के वातावरण में बहुत आम है। लेकिन क्या आपने कभी इसे करीब से देखा है? कभी मैना देखी है? ये चिडिया अपने चमकदार भूरे और काले पंखों के साथ बहुत आकरशक लगती है। इसके पंखों पर सफेद धब्बे होते ह जो इसे और भी खास बनाते हैं ये एक छोटी और प्यारी चिडिया है जो हमारे आसपास ही रहती है। अक्सर आप इसे बगीचों, पार्कों और यहां तक की अपने घरों के आसपास भी देख सकते हैं। ये बहुत शरारती होती है और अपनी मीठी आवाज से सब को बहुत अपनी मीठी खास बनाते हैं। ये इनसानों की आवाज और यहां तक की दूसरी चिडियों की आवाज भी बहुत अच्छे से नकल कर सकती है। मैना की उडान भी बहुत ही सुन्दर होती है। ये बहुत ही आसानी से और तेजी से उड़ सकती है। जब मैना आराम करती है तो ये अपने घोंसले में बहुत ही सुरक्षित महसूस करती है। ये अपने आसपास के वातावरण का बहुत ध्यान रखती है। मैना की खुशी वातावरण को बहुत ध्यान से देखती है, ये हमेशा सतर्क रहती है और किसी भी खत्रे को भापने में सक्षम होती है। तो ये बहुत ही शांत और संतुष्ट दिखती है। ये अपने जीवन का हर पल खुशी से जीती है। तो दोस्तों, ये थी हमारी प्यारी मेना की कहानी। उम्मीद है कि आपको ये छोटी चिडिया और इसकी खासियतें पसंद आई होंगी। अगली बार जब आप बाहर और इसकी मीठी आवाज का आनंद लें। इसके पैर नारंगी होते हैं जो इसे एक अनूखा और आकरशक लुक देते हैं। मैना गौरया से थोड़ी बड़ी होती है लेकिन इसकी सुंदरता और आकरशन में कोई कमी नहीं होती। मैना के पंक बहुत ही सुंदर होते हैं। जब यह उड़ती है तो इसके पंकों की च मैना की आँखें भी बहुत ही सुन्दर होती है, इसकी आँखों का रंग गहरा भूरा होता है, जो इसके चेहरे को और भी आकरशक बनाता है, इसकी आँखों में एक चमक होती है, जो इसे और भी जीवन्त बनाती है, मैना का शरीर बहुत ही संतुलित और मजबूत होता है, इ इसकी चहचहाहट बहुत ही प्यारी होती है जो सुनने में बहुत ही अच्छी लगती है इसकी आवाज में एक मिठास होती है जो इसे और भी खास बनाती है मैना का व्यवहार भी बहुत ही दोस्ताना होता है ये बहुत ही मिलनसार होती है और आसानी से इंसानों के साथ घुल म प्रकृती ने अपने संगीत का एक अनमोल तोफा हमें दिया है मैना की आवाज में एक खास मिठास होती है जो दिल को छूजाती है और मन को शांती प्रदान करती है ये तरह तरह की आवाजें निकाल सकती है कभी ये हल्की फुल की चहचाहट करती है तो कभी तेज और सपष्ट स्वर में गाती है इसके विभिन्न स्वर और ध्वनिया सुनकर ऐसा लगता है जैसे कोई संगीतकार अपने वाद्य अंतर पर विभिन्न राग बजा रहा हो कभी ये सीटी बजाती है तो कभी चहचाहाती है इसकी सीटी की आवाज इतनी मधुर होती है कि सुनने वाले मंत्र मुग्ध हो जाते है जब मैना चह चाहाती है तो ऐसा लगता है जैसे कोई गीत गा रही हो और उसकी हर ध्वनी में एक नई ताजगी होती है और तो और मैना इंसानों की आवाज की नकल भी उतार सकती है यह अद्भुत पक्षी इंसानों की बोली को इतनी सटीकता से दोहरा सकता है कि सुनने वाले हैरान रह जाते हैं मैना की इस विशेशता के कारण इसे कई लोग अपने घरों में पालते हैं और इसके साथ बातचीत का आनंद लेते हैं मैना की आवाज का जादू सिर्फ उसकी मिठास और विविधता में ही नहीं बल्कि उसकी समबाद क्षमता में भी है यह पक्षी अपने आसपास के वातावरण से ध्वनियाँ सीखता है और उन्हें अपने अनोखे अंदाज में प्रस्तुत करता है मैना की इस अद्विती अक्षमता के कारण यह पक्षी न केवल पक्षी प्रेमियों के बीच बल्कि वैग्यानिकों के बीच भी बहुत लोगप्रिय है मैना की आवाज का अध्यान करने पर पता चलता है कि यह पक्षी अपने ध्वनियों के माध्यम से समबाद करता है यह अपने साथी पक्षीयों को बुलाने खतरे की चेतावनी देने और अपने क्षेत्र की रक्षा करने के लिए विभिन ध्वनियों का उपयोग करता है मैना की आवाज में एतनी विविधता होती है कि इसे सुनकर कभी भी बोरियत महसूस नहीं होती मैना की आवाज का एक और दिल्चस्प पहलू ये है कि यह पक्षी अपने ध्वनियों को समय के साथ बदलता रहता है ये अपने आसपास के बातावरण से नई ध्वनिया सीखता है और उन्हें अपने ध्वनियों के संग्रह में शामिल करता है इस प्रकार मैना की आवाज हमेशा ताजा और नई लगती है मैना की आवाज का जादू सिर्फ उसके ध्वनियों में ही नहीं बल्कि उसके व्यक्तित्व में भी है ये पक्षी बहुत ही चंचल और मिलनसार होता है ये अपने मालिकों के साथ घुल मिल जाता है और उनके साथ बातचीत करने का प्रयास करता है मैना की इस विशेष्टा के कारण इसे कई लोग अपने घरों में पालते हैं और इसके साथ समय बिताने का आनंद लेते हैं मैना की आवाज का जादू सिर्फ उसके ध्वनियों में ही नहीं बल्कि उसके व्यक्तित्व में भी है ये पक्षी बहुत ही चंचल और मिलनसार होता है ये अपने मालिकों के साथ घुल मिल जाता है और उनके साथ बातचीत करने का प्रयास करता है मैना की इस विशेष्टा के कारण इसे कई लोग अपने घरों में पालते हैं और इसके साथ समय बिताने का आनंद लेते हैं मैना की आवाज का जादू सिर्फ उसके ध्वनियों में ही नहीं बल्कि उसके व्यक्तित्व में भी है ये पक्षी बहुत ही चंचल और मिलनसार होता है ये अपने मालिकों के साथ घुल मिल जाता है और उनके साथ बातचीत करने का प्रयास करता है मैना की इस विशेष्टा के कारण इसे कई लोग अपने घरों में पालते हैं और इसके साथ समय बिताने का आनंद लेते हैं मैना की आवाज का जादू सिर्फ उसके धुनियों में ही नहीं बल्कि उसके व्यक्तित्व में भी है ये पक्षी बहुत ही चंचल और मिलनसार होता है ये अपने मालिकों के साथ घुल मिल जाता है और उनके साथ बातचीत करने का प्रयास करता है मैना की इस विशेशता के कारण इसे कई लोग अपने घरों में पालते हैं और इसके साथ समय बिताने का आनंद लेते हैं मैना को फल, बीज और छोटे-छोटे केड़े मकौडे खाना बहुत पसंद है ये अकसर पेड़ों पर, जमीन पर और घरों के आसपास खाना ढूनती रहती है मैना पेड़ों पर घोंसला बना कर रहती है ये अपना घोंसला सूखी घास, पत्तियों और टेहनियों से बनाती है मैना अक्सर अपने दोस्तों के साथ यानि जुंड में रहना पसंद करती है मैना को इनसानों के साथ रहना अच्छा लगता है इसलिए ये अक्सर हमारे घरों के आसपास देखने को मिल जाती है कुछ लोग तो मैना को पालते भी है मैना के बारे में बहुत सी कहानिया मशहूर हैं कहा जाता है कि मैना बहुत समझदार होती है और अपने मालिक के प्रतीव वफादार होती है मैना हमें हमेशा खुश रहना सिखाती है ये हमें मिल जुलकर रहने की प्रेड़ना देती है मैना हमें यह भी सिखाती है कि छोटे जीवों के साथ भी प्यार से पेश आना चाहिए हमें मैना और उसके जैसे सभी पक्षियों का ध्यान रखना चाहिए हमें उनके रहने के लिए पेड़ लगाने चाहिए और तो और हमें उन्हें खाना और पानी भी देना चाहिए